प्यारे विद्यार्थियों, हर घर पाठशाला में आज आपका पुनः स्वागत है। हम तीसरा अध्याय पढ़ रहे हैं। पिछले दो भाग में हमने महाभारत के समालोचनात्मक संस्करण के बारे में पढ़ा था। परिवार किसे कहते हैं, विवाह क्या है, नातेदारी व्यवस्था क्या है, गोत्र, वर्ण, जाति प्रथा के बारे में पढ़ा था, वर्ग क्या है, जाति और वर्ग में क्या अंतर है, इसके बारे में अभी तक हम पढ़ चुके हैं। जैसा कि अध्याय के आरंभ में ही कहा गया था कि जो ये सामाजिक व्यवस्था हमारे देश की रही है, वह हम महाभारत के संदर्भ से ले रहे हैं। महाभारत काल में किस प्रकार का जीवन था, राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक, धार्मिक जीवन किस प्रकार का था, उसके संदर्भ से ही हम इस विषय को पढ़ रहे हैं। तो आज विशेष तौर से तीसरे अध्याय के इस भाग में, जिसका नाम सामाजिक इतिहास महाभारत के संदर्भ से है, आज हम महाभारत में वर्णित जीवन के बारे में पढ़ेंगे कि वहाँ राजनीतिक जीवन कैसा था, सामाजिक जीवन कैसा था, आर्थिक जीवन क्या था और धार्मिक जीवन का विस्तार पूर्वक हम यहाँ पर आज बात करेंगे। तो सबसे पहले महाभारत काल में राजनीतिक जीवन कैसा था, इसकी टाइमलाइन के बारे में अगर हम खोजबीन करें कि महाभारत कब हुआ था, तो लगभग 3100 ईसा पूर्व बीसीई में महाभारत काल दर्शाया गया है, जब श्री कृष्ण का जन्म हुआ, भगवत गीता का पाठ महाभारत में दिया गया है। और महाभारत दो भाइयों के बीच, दो भाई के परिवारों के बीच में एक संघर्ष था, लेकिन इस संघर्ष के कुछ मायने थे जिसने आने वाले समय के लिए एक संदेश दिया है। द्वापर युग समाप्त हुआ है, उसके बाद कलयुग आरंभ हुआ है और महाभारत के जितने भी प्रसंग हैं, महाभारत की जो भी शिक्षाएं हैं, वो आज भी हमारे लिए प्रासंगिक हैं। आज के जीवन काल में भी हम श्रीमद् भगवत गीता के हर शब्द, हर पाठ को अपने जीवन में उतार सकते हैं। तो इसी संदर्भ में आज हम यहाँ पर राजनीतिक जीवन, सामाजिक जीवन, धार्मिक जीवन, आर्थिक जीवन के बारे में बात करेंगे कि कैसा जीवन उस समय वे लोग जिया करते थे। तो आरंभ में सबसे पहले राजनीतिक जीवन वहाँ का कैसा था। महाभारत काल में राजा जो है उसका सर्वोच्च स्थान था। वही सबसे बड़ा न्यायाधीश था, वही दंड देता था, सभी निर्णय वही लिया करता था तो सबसे महत्वपूर्ण स्थान उसी को था। और सबसे बड़ी बात कि उसे देवतुल्य माना जाता था। बड़े बड़े राजमहलों में रहता था। और ये जो राजा का पद है, ये वंशानुगत था। परिवार में ही ये चलता था। ज्येष्ठ पुत्र को, संभवतः ज्येष्ठ पुत्र को ही राजा बनाया जाता था, उत्तराधिकारी बनाया जाता तो यही तो कारण रहा था महाभारत के युद्ध का भी, जिसमें कि युधिष्ठिर उम्र में थोड़े से बड़े थे, लेकिन दुर्योधन कहते थे कि मेरे पिता युधिष्ठिर के पिता पांडु से बड़े थे और किन परिस्थितियों में, विपरीत परिस्थितियों में धृतराष्ट्र को राजा नहीं बनने दिया गया था। लेकिन दुर्योधन में पूर्ण गुण थे, वह अपने आप को पूरी तरह से एलिजिबल मानता था राजा के पद के लिए और कहता था कि मेरे पिता जो है बड़े थे। लेकिन युधिष्ठिर का मानना था कि वो सभी भाइयों में बड़े हैं और यही मुख्य कारण रहा था उनका उस महाभारत होने का। तो राजा का जो पद था वो वंशानुगत था, वही सब कुछ निर्णय लेता था, वह सर्वोच्च था, देवतुल्य था। प्रजा की रक्षा करना, शांति स्थापित करना, सारे जन कल्याण के कार्य राजा के द्वारा ही करवाए जाते थे। लेकिन राजा ने अपनी सलाह के लिए मंत्री परिषद का गठन किया होता था, जिसमें कि 36 मंत्री उस समय कहते हैं कि 36 मंत्री जिसमें कि पुरोहित का मुख्य रोल रहता था। पुरोहित जो कि ब्राह्मण होते थे, वही परामर्शदाता होते थे, उन्हीं की सलाह से राजा सभी निर्णय लिया करते थे। उसके बाद जो युवराज होते थे, जो कि उत्तराधिकारी थे राजा के, उसके निर्णय को भी सम्मान दिया जाता था। सेनापति, न्यायाधीश, दुर्गपाल, धर्माध्यक्ष, ये सभी बड़े महत्वपूर्ण पद हुआ करते थे और इन्हीं की सलाह पर राजा सभी निर्णय लिया करते थे। और इसी वजह से बड़े विशाल राज्यों की स्थापना उस समय की गई थी। ये कुरु, पांचाल, कौशल, काशी, मगध, ये सभी राज्य बहुत बड़े बड़े विस्तृत साम्राज्य थे। साम्राज्यवादी नीति तो उस समय रहती ही थी। जो शक्तिशाली राजा होता था वो अपने अधीन छोटे राजाओं को करने की और उसकी लालसा रहती थी और वो कई तरह के तरीके अपनाते थे कि वो छोटे राज्यों को अपने में सम्मिलित किया जाता था उस समय।
तो उसको बड़ा सम्मान भी माना जाता था कि जितना बड़ा राज्य होगा, वह उतना शक्तिशाली होगा। तो युवराजों की भी यही प्रयास रहता था कि वो अपनी योग्यता को दिखाने के लिए युद्ध करना आरंभ कर लेते थे बहुत ही छोटी उम्र में। और जितने ज़्यादा वो राज्य को विस्तार दे सकते थे, उतना ही शक्तिशाली और योग्य उस उत्तराधिकारी को माना जाता था। प्रशासनिक इकाई में अलग अलग एडमिनिस क्योंकि बहुत बड़े बड़े विस्तृत साम्राज्य होते थे तो उसके लिए पूरे राज्य को छोटी छोटी इकाइयों में भी बांटा होता था, जहाँ छोटी इकाइयाँ जो है प्रशासनिक व्यवस्था बनाए रखने के लिए वह सुगम रहती थी। जिसमें कि गाँव सबसे छोटी जो इकाई थी वो ग्राम था, गाँव होता था, उसके बाद दस गाँव उनको दशग्रामी कहा जाता था, फिर उसके बाद बड़े जो इकाइयाँ होती थी बीस गाँव वालों को विषयपति कहा जाता था और सौ गाँव के जो मुखिया होते थे शतग्रामी उनको कहा जाता था और हज़ार गाँव के जो मुखिया होते थे, मुख्य अधिकारी होता था, उसे अधिपति कहा जाता था। तो इस प्रकार से शांति व्यवस्था स्थापित करने के लिए उनके पास कई शक्तियाँ उनको दी जाती थी। वो अपराधियों को सज़ा भी दे सकते थे, भू राजस्व एकत्र करने का अधिकार भी इन्हीं जो ये अधिकारी होते थे, ग्राम, दशग्रामी विषयपति, शतग्रामी, अधिपति, ये बड़े अधिकारी होते थे जो कि अपने अधीन क्षेत्रों का पूरा राजस्व का मामले देखते थे और कानून व्यवस्था को भी यही देखरेख करते थे। उसके अलावा वित्तीय व्यवस्था में भू राजस्व, आमदनी का जो मुख्य सोर्स उस समय भी रहता था वह भू राजस्व रहता था। तो ज़मीन की उपज के का एक बटा छः भाग, छठा भाग जो है ज़मीन की उपज का वो राजस्व के रूप में प्राप्त किया जाता था। ब्राह्मण, स्त्रियाँ, बच्चे, इन लोगों को कर से मुक्त रखा जाता था। न्याय व्यवस्था में प्रतिष्ठा, जो प्रतिष्ठा है वह न्याय मंत्री होते थे उस समय, और उन्हीं की सलाह से अपराधियों को दंड राजा दिया करते थे। तो राजा सर्वोच्च न्यायाधीश था, लेकिन प्रतिष्ठा की सहमति से ही, उन्हीं के परामर्श से यह न्याय व्यवस्था को संभालते थे। इसके अलावा सेना व्यवस्था में चार तरह की चतुरांगनी सेना के बारे में हम महाभारत में सुनते हैं, आलेख उसका आता है। और पैदल सेना, जिसमें कि पैदल सैनिक होते थे, हाथी की सेना, घुड़सवार सेना और रथ के ऊपर सेना, ये चार तरह की सेनाएँ उस समय होती थी जिनको चतुरांगनी सेना कहा जाता था। और कई तरह के साजो सजा तलवार, गदा, भाला, बर्छा, धनुष, बाण और इसके अलावा कई बड़े शक्तिशाली अस्त्रों के बारे में भी हम सुनते हैं। आग्नेय अस्त्र, बहुत ही शक्तिशाली अस्त्र उस समय रहते थे। तो इसके द्वारा सेनाएँ युद्ध करती थी, लेकिन युद्ध करने की एक विशेष बात ज़रूर थी कि नियमों का पालन ज़रूर किया जाता था। नियम बने हुए थे, हर तरह के नियम। सूर्योदय के बाद ही युद्ध होगा, सूर्यास्त से पहले उसे समाप्त करना पड़ेगा। एक रथ वाला या जो सैनिक है वो दूसरे रथ वाले बराबरी के योद्धा के साथ ही युद्ध करेगा। कई प्रकार के नियम बनाए गए थे, लेकिन महाभारत में हम इन नियमों को तोड़ते हुए भी देखते हैं, टूटते हुए पाए गए हैं, क्योंकि दूसरी तरफ़ अधर्म कहा गया है कि एक तरफ़ धर्म था, दूसरी तरफ़ अधर्म था। तो अधर्म के रास्ते पर चलने वाले व्यक्तियों के साथ कई बार भगवान श्री कृष्ण ने कहा है कि हमें नियमों को तोड़ना भी पड़ता है, अगर हमें धर्म की रक्षा करनी है तो वहाँ पर हमने नियमों को तोड़ते भी कई बार देखा है। तो ये वहाँ का राजनीतिक जीवन था। उसके अलावा सामाजिक जीवन, परिवार समाज की मुख्य इकाई होती है और वहाँ पर भी मूल इकाई परिवार ही थी। बड़े परिवार, संयुक्त परिवार महाभारत काल में रहते थे और पिता परिवार का मुखिया होता था, अर्थात पितृ प्रधान समाज उस समय था और जो सबसे बुज़ुर्ग व्यक्ति होते थे परिवार में उन्हें गृहपति कहते थे। वही पूरी देखभाल परिवार की करते थे और उन्हीं के आदेशों का पालन करते थे। उन्हीं को आदर्श समझा जाता था, उन्हीं की बात को पूरा परिवार सुनता था। लेकिन पुत्र का होना इसीलिए वहाँ पर अच्छा माना जाता था क्योंकि पितृतंत्रात्मक समाज था तो पिता परिवार का मुखिया बनता था, इसलिए पुत्र का होना बड़े गर्व की बात समझते थे और वंश को आगे वो बढ़ा सकता था। इसीलिए धार्मिक अनुष्ठान को पूर्ण करने में भी उसका योगदान रहता था। स्त्रियों की स्थिति आम तौर पे अगर हम महाभारत काल के बारे में पढ़ते हैं तो स्त्रियों की स्थिति इतनी अच्छी नहीं कही जा सकती है। लेकिन कुछ अपवाद ज़रूर हैं, जैसे अब रा, रानियाँ थी, उनका तो जीवन अच्छा ही होगा। जो राज परिवार की महिलाएँ स्त्रियाँ थी उनकी स्थिति तो अच्छी होनी ही थी, जैसे कुंती, दमयंती, द्रौपदी, ये सब राज परिवार की महिलाएँ थी, तो इनकी स्थिति तो ठीक थी। लेकिन आम तौर पे जो समाज में महिलाओं की हालात थे उस वो ज़्यादा अच्छे नहीं थे, क्योंकि पितृतंत्रात्मक समाज था। पिता के बाद पुत्र का ही वर्चस्व रहता था, तो पुत्र का होना बहुत ही अच्छा माना जाता था, जबकि पुत्री का होना उस समय में एक संकट सा समझा जाता था। तो स्त्रियों की स्थिति बहुत अच्छी नहीं बोल सकते हैं। उस समय सती प्रथा का भी प्रचलन हो चुका था, पर्दा प्रथा भी उस समय थी।
लेकिन जो बड़े परिवार की महिलाएँ थी, उनके हालात ठीक थे। उनका व्यस्क होने पर ही विवाह होता था और विवाह करने के लिए भी उन्हें, उनकी सहमति से ही विवाह होता था। ये जो स्वयंवर प्रथा है, ये उस समय ही तो थी कि जो राजकुमारी होती थी, वह स्वयंवर के द्वारा ही अपना पति चुनती थी। जाति प्रथा महाभारत काल में भी कठोर हो गई थी और चार प्रमुख जातियाँ ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र चारों के बारे में उसका वर्णन आता है। ब्राह्मण का वर्चस्व था, सबसे उत्तम माना जाता था, उन्हीं की सलाह से राज चलता था, क्षत्रियों समाज की रक्षा करने का काम था, वैश्य कृषि का काम करते थे, व्यापार का काम करते थे और शूद्र तीन इन द्विज श्रेणियों का, जो द्विज श्रेणियाँ ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य है, उनकी सेवा करने का काम शूद्रों का होता था। इसके अलावा भी कई उपजातियाँ और शूद्रों से भी निम्न स्तर में कई वहाँ पर जातियाँ थी। वहाँ की जो पोशाक थी वह बड़ी सादी होती थी, सूती ऊनी और रेशमी वस्त्र पहनते थे। दो प्रकार के वस्त्र ही हम देखते हैं महाभारत काल में, सीरियल्स वगैरह में हमने देखा है कि किस तरह का ड्रेस कोड उनका रहता था। ऊर्ध्व वस्त्र और अधोवस्त्र, दो ही तरह के वस्त्र सभी पहनते थे, महिलाएँ भी और पुरुष भी। आभूषण वे सब धारण करते थे। शाकाहारी भोजन करते थे, प्याज और लहसुन थे तो ज़रूर उस समय, लेकिन उसका उपयोग ज़्यादा अच्छा नहीं माना जाता था। लेकिन जो धनी और शाही लोग थे वो मांस और मदिरा मदिरा का भी उपयोग करते थे। इसके अलावा मनोरंजन में शिकार उनका प्रमुख मनोरंजन का साधन होता था। विशेष तौर से जो राज परिवार होते थे वो मनोरंजन के लिए शिकार करते थे और पशुओं के बीच में लड़ाइयाँ करवाना यह भी एक मनोरंजन का साधन था। और इसके बारे में तो कौन नहीं जानता, द्यूत क्रीड़ा, जुआ, जिसमें कि युधिष्ठिर ने तो अपनी पत्नी और भाइयों को भी दाव पे लगा लिया था। अपना धन दौलत तो लगाया ही था, लेकिन दूसरे जो परिवार के सदस्य थे उनको भी दाव पे लगा लिया था। तो जुआ के बगैर वे लोग नहीं रहते थे। ये मनोरंजन का एक बहुत बड़ा साधन था और शकुनी ने इसी को ढाल बनाया, इसी को अपना हथियार बनाया और युधिष्ठिर और उनके भाइयों से उनके अधिकार छीनने का काम किया। इसके अलावा संगीत भी उस समय माना जाता है कि मनोरंजन का एक प्रमुख साधन था। तो मनोरंजन में शिकार करना, युद्ध, पशुओं का युद्ध करना, द्यूत क्रीड़ा, संगीत, इसके बारे में हमें जानकारी मिलती है। इसके बाद आर्थिक जीवन, कृषि जो है प्रमुख व्यवसाय वहाँ था। गेहूँ, जौ, चावल, तिल, ये प्रमुख फसलें थी। इसके अलावा आम भी वहाँ पर होते थे, फल के रूप में आम मुख्य माना जाता था। सिंचाई की अच्छी व्यवस्था थी, हल से खेती होती थी, बैलों के द्वारा खेती की जाती थी, हल लकड़ी और लोहे के बने होते थे और सिंचाई की व्यवस्था होती थी और राजघराने से किसानों को कुछ कर्ज भी दिए जाते थे, खेतीबाड़ी को चलाने के लिए कर्ज की व्यवस्था भी होती थी। इसके अलावा पशुपालन भी एक प्रमुख व्यवसाय में माना जाता था। गाय, बैल, भेड़, बकरियाँ, घोड़े, हाथी, ऊँट, ये सब पाले जाते थे। जिसके पास जितने अधिक पशु होते थे उसे उतना अधिक संपन्न परिवार का माना जाता था। और पशुओं की देखभाल के लिए एक विशेष बात उस समय थी कि वहाँ पर सरकारी खजाने से कुछ कर्मचारी भी नियुक्त किए जाते थे जिनको गोपाध्यक्ष कहा जाता था। तो पशुपालन एक प्रमुख व्यवसाय उस समय रहा है। व्यापार व्यापार भी एक प्रमुख व्यवसाय था। सड़क मार्ग से व्यापार नगरों को जोड़ा गया था। इसके अलावा जल परिवहन की भी व्यवस्था थी। नदियों और समुद्र के द्वारा भी, नौकाओं के द्वारा व्यापार होता था। और और कुछ संगठन बनाए गए थे, व्यापारिक संगठन, एसोसिएशंस बनाई हुई थी। और इन एसोसिएशंस, इन संगठनों, संघों के द्वारा व्यापारी एक दूसरे के साथ संपर्क करते थे, व्यापार करते थे। और जो उन संग, व्यापारिक संगठनों के जो मुखिया होते थे उन्हें श्रेष्ठी कहा जाता था या जेठक कहा जा सकता था। और बड़े-बड़े उस समय व्यापारिक नगर थे, कुरु, पांचाल, मगध, कौशाम्बी, काशी, ये सब प्रसिद्ध व्यापारिक नगर उस समय थे। इसके अतिरिक्त भी अनेक व्यवसाय लोग करते थे, जैसे वस्त्र उद्योग। वस्त्र उद्योग बहुत ही विकसित उस समय था। सूती, ऊनी, रेशमी, हर प्रकार के वस्त्र तैयार किए जाते थे। आभूषण बनाने की कला, हम देखते हैं कि जो महाभारत की जो ड्रेस कोड है वो कई तरह के वो आभूषण पहनते थे राजा रानियाँ। तो आभूषण बनाने की कला भी उन्नत थी और इसीलिए इस व्यवसाय को भी लोग अपनाते थे। सोने, चांदी, पत्थर, हाथी दांत के कई प्रकार के आभूषण बनाए जाते थे। इसके अलावा बढ़ई का काम, रंग रेज का काम, खनिक खोदने वाले, ज्योतिषी, संगीतकार, वैद्य, अनेक व्यवसाय ये भी उस समय प्रचलित थे। जहाँ तक धार्मिक जीवन की बात है तो वैदिक काल में जो प्रचलित धार्मिक व्यवस्था थी, हम पढ़ते हैं कि वैदिक काल में ज़्यादातर प्रकृति की उपासना, प्रकृति की पूजा की जाती थी। खुले आँगन में पीपल के वृक्ष के नीचे बैठ करके हवन यज्ञ किए जाते थे। प्रकृति की उपासना वैदिक काल में अधिक थी और उस समय नदियों का, वृक्षों का, पशुओं की पूजा का प्रचलन वैदिक काल में था। लेकिन महाभारत काल में त्रिदेव की संकल्पना आरंभ हो गई थी। त्रिदेव का अर्थ है ब्रह्मा, विष्णु और महेश। इस संसार को बनाने वाले ब्रह्मा जी हैं, वो सर्वोच्च देवता हैं, रचयिता हैं। विष्णु पालनहार है, पालक है, रक्षा करते हैं और भगवान शिव संहारक हैं, संसार का अंत करने वाले हैं। तो ब्रह्मा, विष्णु और महेश त्रिदेव का जो सिद्धांत था वो महाभारत काल में आरंभ हो गया था। इसके अलावा हम वहाँ पर देवी देवी की पूजा, दुर्गा, काली और पार्वती की देवी की पूजा का भी उल्लेख आता है। और हवन यज्ञ, बड़े बड़े हवन यज्ञ, राजसूय यज्ञ, अश्वमेध यज्ञ उस समय वहाँ लोग करते थे। अवतारवाद की विशेष तौर से बात आती है कि अवतार पर विश्वास वे लोग करते थे। भगवान विष्णु के अवतार श्री राम और श्री कृष्ण को माना जाता था। तो अवतार भगवान समय समय पर लेते हैं। जब धरती पर पाप बढ़ जाता है तो पापियों का नाश करने के लिए भगवान कृष्ण ने स्वयं कहा है, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। जब जब धर्म की ग्लानि होती है, हे अर्जुन, हे भारत, हे अर्जुन, हे पार्थ, तब तब मैं धर्म की रक्षा करने के लिए स्वयं पृथ्वी पर जन्म लेता हूँ। तो ये भगवान श्री कृष्ण ने महाभारत काल में श्रीमद् भगवद गीता में अर्जुन को ये पाठ पढ़ाया था, ये संदेश दिया था। इसके अलावा नए सिद्धांत उस समय आ गए थे जो कि आवागमन से मुक्ति, कर्म सिद्धांत, इन बातों पर भी बल दिया गया है कि आवागमन के चक्कर से अगर हमने छूटना है तो मोक्ष प्राप्त करना, ये भी विचार उस समय काफी सुदृढ़ हो गया था। और कर्म के बारे में विशेष तौर से जो उल्लेख महाभारत में या श्रीमद् भागवत में श्री कृष्ण ने बार-बार एक ही संदेश दिया है कि कर्म करते रहिए, फल की इच्छा मत करिए।
आप जैसा कर्म करेंगे वैसा ही आपको फल मिलेगा और फल की इच्छा करना वह मनुष्य के क्षेत्र में नहीं आता है, वो उसका अधिकार क्षेत्र नहीं है फल की इच्छा करना। मनुष्यों का अधिकार क्षेत्र केवल और केवल कर्म करना है। और भगवान श्री कृष्ण ने एक सुंदर संदेश पूरी दुनिया को दिया है, कर्मण्यवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन मा कर्म फल हेतुर्भूमा ते संगो अस्तव कर्मणि। कर्म करना ही तुम्हारा अधिकार है, फल की इच्छा करना तुम्हारा अधिकार नहीं है। परंतु फल की इच्छा ना करो तो इसका अर्थ यह नहीं है कि तुम कर्म भी ना करो। कर्म तो तुम्हें करते ही रहना है, वही तुम्हारा अधिकार क्षेत्र है। फल के बारे में तुम्हें नहीं सोचना, फल के बारे में तो भगवान स्वयं सोचेंगे। तुम अच्छा कर्म करोगे तो तुम्हें फल अवश्यमेव अच्छा मिलेगा। एक बहुत बड़ा संदेश भगवान कृष्ण ने हम सबको दिया है, द्वापर युग में दिया था, लेकिन आज भी सार्थक है, आज भी प्रासंगिक है। सब विद्यार्थी हम सभी को ये ज्ञान आज भी अपने जीवन में आत्मसात करना चाहिए। हमें अच्छे कर्म करते रहने चाहिए, सद्गुण अपनाने चाहिए और फल की चेष्टा ना करें तो अति उत्तम होगा। अच्छा कर्म करेंगे तो फल तो स्वाभाविक रूप से हमें अच्छा ही मिलेगा। तो प्यारे विद्यार्थियों, इसी के साथ महाभारत के संदर्भ से हमने सामाजिक जीवन इस अध्याय में पढ़ा है। बहुत ही प्रेरणादायक, आज भी प्रासंगिक अध्याय है। भगवान श्री कृष्ण के संदेश, उनकी शिक्षाएँ आज भी हमारे लिए वही अर्थ, वही मूल्य रखती है जो उस समय, उस महाभारत काल में था। तो इस अध्याय को आप आत्मसात कीजिए, अध्ययन कीजिए, इसका मनन करिए और अपने जीवन में अच्छे गुणों को धारण करने का प्रयास करिए। बहुत बहुत धन्यवाद।